Welcome back to channel ssc preparation. अगर आप भी अपने लिए जॉब ढूंढ रहे हैं तो ऑल इंडिया जॉब्स की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर हम लोग NTT भर्ती की बात करें तो NTT भर्ती एक और फिर से इलेक्शन के बाद शुरू होगी और अभी NTT भर्ती के लिए कोई टर्म एंड कंडीशन और कोई क्राइटेरिया नहीं आया है। तो एक साल का डिप्लोमा वालों को लेंगे, दो साल का डिप्लोमा वालों को लेंगे, एज लिमिट क्या रहेगी, तो ये सारी चीज़ें जो है एक बार फिर से डिसाइड होकर इलेक्शन के बाद जो है जो भी नई सरकार आएगी तो इस भर्ती प्रक्रिया को पूरा करेगी। तो आप लोग परेशान ना हो, थोड़ा इंतज़ार करें NTT रिक्रूटमेंट के लिए। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में मंडी डिवीज़न नंबर टू में कुक और हेल्पर की वैकेंसी के लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। करसोग डिवीज़न के लिए Gohar, Sundarnagar division, Siraj division, Nerchowk division, Thalout division के लिए वैकेंसी की अपडेट आ चुकी है। पैरा कुक के लिए फिफ्टीन वैकेंसी है और पैरा हेल्पर के लिए थर्टी फाइव वैकेंसियाँ भरी जाएंगी और इकतीस अक्टूबर से पहले पहले ऑफलाइन आपको इन वैकेंसी के लिए आवेदन करना है। टेंथ पास कैंडिडेट यहाँ आवेदन कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट में आप लोग clerk, junior office assistant, process server और प्रोटोकॉल ऑफिसर की वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएट रहेगी अलग अलग वैकेंसी के लिए। इकतीस अक्टूबर से पहले पहले आपको इन वैकेंसी के लिए आवेदन करना है, ऑनलाइन आवेदन आपको करना है। Himachal Pradesh subordinate selection board Hamirpur के द्वारा जो है वो एक हज़ार छः सौ सैंतालीस वैकेंसी निकाली गई हैं और बहुत सारे डिपार्टमेंट में ये वैकेंसी निकाली गई हैं। एच आर टी सी डिपार्टमेंट में वैकेंसी निकाली गई हैं, शिक्षा विभाग में वैकेंसी निकाली गई है, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की वैकेंसी है, ऑडिटर की वैकेंसी है, कंडक्टर की वैकेंसी है। ट्वेल्थ पास ग्रेजुएट इन वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। उनतीस अक्टूबर से पहले Himachal Pradesh subordinate selection board Hamirpur की वेबसाइट के ऊपर जाकर आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। इसके बाद आप लोग आईआईटी मंडी में आवेदन कर सकते हैं। जूनियर असिस्टेंट और जूनियर अकाउंटेंट की यहाँ पर वैकेंसी रहेंगी। टोटल थर्टी थ्री वैकेंसी है। बीकॉम और जिन लोगों ने ग्रेजुएशन की है वो अट्ठाईस अक्टूबर से पहले ऑनलाइन इन वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। वहीं वाई एस परमार यूनिवर्सिटी में आप लोग बस हेल्पर, पीएन, बेलदार की वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। आठ वैकेंसी यहाँ पर रहेंगी। टेंथ और एट्थ पास कैंडिडेट यहाँ आवेदन कर सकते हैं। उनतीस अक्टूबर से पहले पहले आप इन वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। और आप लोगों की एचपी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में कुक और हेल्पर की जो है लगभग बारह सौ के करीब वैकेंसीज भरी जाएंगी। टेंथ पास यहाँ पर कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। दो नवंबर आवेदन करने के लिए लास्ट डेट रहेगी।